हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि sharab hanikarak hota hai की English क्या होती है। तो चलिए इस सेंटेंस को English में ट्रांसलेट करते हैं। ऐसे सेंटेंस में किसी का स्वभाव जब सूचित हो और उस सेंटेंस के अंत में होता है आए, रहता है आए, लगता है आए, तो ऐसे सेंटेंस को English में ट्रांसलेट करने के लिए इज एम आर का प्रयोग करते हैं। तो पहले हम लिखेंगे शराब की English. शराब को English में अल्कोहल भी कहते हैं, वाइन भी कहते हैं। तो पहले हम लिखेंगे वाइन, उसके बाद आपको लिखना है इज, उसके बाद हानिकारक की English लिखेंगे। हानिकारक को English में हार्मफुल कहते हैं, तो इसके बाद लिखेंगे हार्मफुल। वाइन इज हार्मफुल, sharab hanikarak hota hai, इस सेंटेंस की English है wine is harmful, wine is harmful. और यदि यही सेंटेंस इंटरोगेटिव है, जैसे कि क्या sharab hanikarak hota hai, तो पहले आपको इज लिखना है, क्योंकि जब क्या से शुरू होता है सेंटेंस तो क्या की मीनिंग नहीं लिखते हैं, पहले इज लिखेंगे। Is wine harmful, is wine harmful. दोस्तों ऐसे और भी सेंटेंसेस का englishtranslation देखने के लिए इस चैनल के playlist में जाएं और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको हमारे आने वाले वीडियो भी मिलती रहे।